हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप? आई होप आप घर पे अच्छे से होंगे। तो बच्चे, जैसे कि हमारा चैप्टर चल रहा है Arithmetic progression, chapter 5 पे हैं हम। इससे पहले हमने exercise 5.1 को कंप्लीट किया था। आज हम exercise 5.2 के 10 क्वेश्चंस कंप्लीट करने वाले हैं। ठीक है, इस लेक्चर में first 10 questions we will complete. तो इस एक्सरसाइज में आपको मेनली दो चीजों पे ध्यान देना है, A.P की फर्स्ट टर्म और कॉमन डिफरेंस। अगर आप A.P की फर्स्ट टर्म और कॉमन डिफरेंस को ढूंढ लेते हैं तो फिर हमें कुछ भी पूछा है वो हम आराम से निकाल लेंगे, कोई हमें दिक्कत नहीं आएगी। ओके, तो देखिए हम फर्स्ट क्वेश्चन से स्टार्ट करेंगे। तो फर्स्ट क्वेश्चन में आप देख रहे हैं यहाँ पर ये बॉक्स वगैरह बना हुआ है, इसमें जहाँ पे जो मिसिंग टर्म है that you have to find. जो गिवन इन्फॉर्मेशन है उसी से सब आप फाइंड कर लेंगे, जो भी मिसिंग वाला अपने आप आ जाएगा। तो बेसिकली यहाँ पर nth term का फॉर्मूला चलेगा इस पूरी एक्सरसाइज में। तो फर्स्ट पार्ट के लिए देखें, फर्स्ट पार्ट के लिए आप बताएं मेरे को nth term का क्या फॉर्मूला होता है, जनरल टर्म जिसे आप लास्ट टर्म बोलते हो, that is a plus n minus one d. Can you tell me a in the first part? Yes sir, 7। Can you tell me n? Yes sir, 8। Can you tell me d? Yes sir, 3। तो सारी वैल्यूज इसमें पुट करो तो मिसिंग वाला nth ही था वो अपने आप आ जाएगा। ठीक है, nth term आप इसको बोल सकते हैं। 8 में से 1 7, 7 3 ज़ा 21, तो इट इज टोटल 28, यानी यहाँ जो मिसिंग है वो 28 है। ठीक है, दैट्स ऑल। बस इस तरह से हर एक पार्ट में यही करना है। अब देखें जैसे, अ, सेकंड पार्ट की बात करें तो इसमें डी मिसिंग है, लेकिन इसमें ए एन गिवन है, तो इसमें चार चीजें हैं टोटल, ए एन है, ए है, एन है, डी है। तो चार में से तीन मिसिंग है तो फोर्थ तो अपने आप आएगी, वापस यही फॉर्मूला लगाएंगे। अब देखो सेकंड पार्ट में वापस मैं यही फॉर्मूला लिखूंगा। क्या फॉर्मूला बच्चे ए एन का? A plus n minus one d. What is a n? Sir यहां तो गिवन है 0, सेकंड पार्ट की बात कर रहा हूं। ए एन आपका 0 है, उसकी जगह 0 डाल दो। What is a first term? Sir minus eighteen. N क्या गिवन है सेकंड पार्ट में? यस 10। क्या डी गिवन है? नो, डी ही तो फाइंड करना है। तो यहाँ जो मिसिंग है वो डी है, तो डी अपने आप आ जाएगा। तो बेसिकली ये nth term की हमें प्रैक्टिस करवा रहा है, वो आता आ जाएगा। 18 इधर ट्रांसफर कर लीजिए, 10 में से 1 सर जी 9, 9 डी सर 9 18 को कैंसिल किया, डी इज 2, तो you can fill here 2। I hope it is clear. Rest of the two part for you very simple, जो मिसिंग है अपने आप आ जाएगा। जो आपका फिफ्थ पार्ट है, जो आपका फिफ्थ पार्ट है वो बिल्कुल फर्स्ट पार्ट जैसा है, क्योंकि उसमें ए एन ही मिसिंग है, जैसे हमने फर्स्ट पार्ट किया। थर्ड पार्ट में ए मिसिंग है, जैसे आप फॉर्मूला लिखोगे यहाँ ए की वैल्यू निकल जाएगी, एन डी और ए एन का वैल्यू आप डाल देना। फोर्थ पार्ट में आपका एन मिसिंग है, यहाँ एन का वैल्यू नहीं होगा, वो आपने फाइंड करना है। ए पता है, डी पता है और ए एन भी हमें इसमें मालूम है। ओके डियर, तो rest of the parts please आप इसको कर लीजिएगा, फिर भी दिक्कत आती है तो आप मेरे को बताइएगा, मैं इसको सॉल्व करके दिखा दूंगा। Next is question number 2। Next is question number 2, कह रहा है choose the correct choice in the following and justify. Very simple यार, इस पूरी एक्सरसाइज में A.P तो पता है वो A.P होगा, जैसे sequence है A.P है, इट इज A.P। कह रहा है थर्टीएथ टर्म निकालो, तो यार इसका जब मैंने जनरल टर्म का फॉर्मूला आपको सिखाया था उसमें हमने बड़ी डिटेल में डिस्कस किया था कि किसी भी टर्म को हम डायरेक्टली कैसे फाइंड कर सकते हैं। डायरेक्टली जैसे थर्टीथ टर्म, तो भाई A.P की थर्टीथ टर्म क्या होती है, ठीक है ना, उसका फॉर्मूला हमें आना चाहिए। तो देखें हम कैसे इतनी जल्दी इसको कर लेंगे। देखो फर्स्ट पार्ट में can you tell me what is A in the in this A P? Sir 10। Can you tell me D, common difference, ठीक है, वो तो हम निकाल लेंगे, A.P तो वो है ही है, सिर्फ आप कोई भी पेयर उठा लो कॉन्सेक्यूटिव टर्म्स को, उनको माइनस कर दो। तो हम इट इज बेटर कि हम ऐसा करेंगे, सेकंड में से फर्स्ट टर्म को माइनस करेंगे। सर 7 में से 10 माइनस किया, माइनस थ्री, ए आ गया, डी आ गया, फाइंड क्या करना है, थर्टीएथ टर्म। अब बताओ, अब बताओ थर्टीएथ टर्म का फॉर्मूला क्या होगा? Sir ji A plus twenty nine D, that's all. इसमें ए पुट करो, डी पुट करो, ए कितना बेटा, ए सर ए टेन है प्लस ट्वेंटी नाइन, सर डी कितना है, डी माइनस थ्री आ गया। Can you simplify it? Yes you can simplify. इसको सिंप्लीफाई करो, जो भी रिजल्ट आएगा उसमें से देख लो कौन सा चॉइस आपका बैठ रहा है, करके देख लेते हैं। चलो ये वाला पार्ट टेन माइनस नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन, सर टू कैरी, सर टू थ्री जा सिक्स, सिक्स एंड टू एट, एटी सेवन, सर एटी सेवन में से टेन, सर जी ये आ गया आपका सेवेंटी सेवन माइनस का, सेवेंटी सेवन माइनस का है कोई ऑप्शन? Yes, C part is the right option. तो वेरी सिंपल, वेरी सिंपल, बहुत इजी एक्सरसाइज है। ए और डी पे ध्यान देना है, ए और डी पे ध्यान देना है। ए फाइंड करो, डी कैसे भी जो भी कंडीशंस है किसी तरह से ए डी निकालो, हर क्वेश्चन का आंसर आप दे पाएंगे। Now the second part, second part eleventh term you have to find. तो सबसे पहले इसमें हम ए पार्ट लिखते हैं, फर्स्ट टर्म लिखते हैं A, that is minus three, and then D. How we can find D? Second term में से फर्स्ट टर्म को माइनस कर दो। What is second term? Sir it is minus one by two. What is first term? Sir it is minus three. Simplify करो, sir minus one by two plus three, sir two LCM आ गया, माइनस वन प्लस सिक्स, कितना आ गया सर जी? ये आ गया five by two. The common difference is five by two and the first term is minus three. Can you find eleventh term? Yes. Can you tell me the formula for eleventh term? Yes sir, A plus ten D. A plus ten D is the formula for eleventh term. What is A? Sir, here minus 3. What is D? Sir, it is 5 by 2. थोड़ा सिंप्लीफाई करें, माइनस थ्री, टेन और टू आपस में कैंसिल हुए, फाइव, फाइव इंटू फाइव, ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव में से थ्री चला गया, twenty two. Twenty two is the right option. B part is the right option. That's all. Term find करनी है तो टर्म के फॉर्मूले हमने सीख ही लिए, तो वो वाला लेक्चर जरूर देखिएगा जिसमें मैंने nth term का फॉर्मूला डिराइव कर रखा है और उस पर क्वेश्चंस भी किए हुए हैं, ठीक है। उसमें बहुत सारी बातें मैंने बताई हैं, वो लेक्चर आपने जरूर देखना है, तब आपका 5.2 आराम से हो जाएगा। अब देखो यहाँ पर question number 3, very interesting, very interesting. कुछ बच्चों को एक कंफ्यूज करता है, लेकिन ये बहुत इजी क्वेश्चन है। ध्यान से देखें, यहाँ पे जो आपको बॉक्स दिख रहे हैं इनको आपको फिल करना है, सारे सारे बॉक्स फिल करने हैं।
इसमें आपने एक चीज का ध्यान रखो, देखो इन सभी पार्ट में एक चीज का ध्यान रखो, सारे पार्ट में nth term गिवन है। देखो इसका भी nth term, nth term बोले तो लास्ट टर्म, तो इसका भी लास्ट टर्म पता है, इसका भी लास्ट टर्म पता है, इसका भी लास्ट टर्म पता है, इसका भी, सबका लास्ट टर्म पता है। सेकंड आपने नोट करना है, हर एक में नंबर ऑफ टर्म्स भी तो हम बता ही सकते हैं, एन भी तो बता ही सकते हैं। कैसे, वन टू थ्री, एक मिसिंग है, दो गिवन है, तो हो गए ना थ्री टर्म्स इसकी। वन टू थ्री फोर, इसका एन फोर होगा, वन टू थ्री फोर, इसका एन फोर होगा, one two three four five six, इसका एन सिक्स होगा। Are you getting this thing? तो एक तो आपको हर एक पार्ट में एन पता है, तो पहले मैं फर्स्ट पार्ट की बात करूं, इसमें एन आपका कितना है थ्री, और जो ट्वेंटी सिक्स जो लास्ट है, वैसे तो दिख रहा है ये थ्री टर्म्स है, तो इसको थर्ड टर्म डायरेक्ट लिख लो या फिर फर्स्ट पार्ट जैसे कर लो। तो मैं ऐसा लिखता हूं, डायरेक्ट लिखता हूं कि सर थर्ड टर्म यहां पे ट्वेंटी सिक्स है। हर एक में डायरेक्ट लिख सकते हैं क्योंकि ये फाइनाइट नंबर ऑफ टर्म्स मेरे को दिख ही रही है, बॉक्स की हेल्प से मैं पता कर ही सकता हूं कि नंबर ऑफ टर्म्स कितनी है, उस हिसाब से मैं लास्ट टर्म को फिक्स कर दूंगा। सर ये nth term है लेकिन ये इतने नंबर पर बैठी हुई है, तो मैं फर्स्ट पार्ट की बात करूं तो ट्वेंटी सिक्स थर्ड नंबर पर बैठा हुआ है, तो इसलिए थर्ड टर्म मेरी ट्वेंटी सिक्स है। Can you tell me the formula for third term? Yes, A plus two D is equal to twenty six, third term का फॉर्मूला। व्हाट इज ए? देखो आप टू है प्लस तो बचा क्या डी, डी यहां से आ जाएगा। व्हाट इज डी? सर ट्वेंटी सिक्स में से टू चला गया ट्वेंटी फोर और ये इसके डिवाइड में आ गया ट्वेल्व। तो जब आपको डी मिल गया, जब आपको ए पता है इसका टू है, तो यू कैन फाइंड एनीथिंग। तो यहां पर क्या है, सेकंड टर्म मिसिंग है। अरे भाई सेकंड टर्म का क्या फॉर्मूला होता है सर जी, A plus D, A two है। सेकंड टर्म का formula A plus D, A कितना है टू, डी कितना निकला ट्वेल्व, तो यहां पर कितना आएगा फोर्टीन। तो भैया इस वाले फर्स्ट बॉक्स में फोर्टीन फिल करना है। एक तरीका ये है, दूसरा आप जनरल टर्म की हेल्प लेके सारे पार्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो I think this is a better option. अब मैं सेकंड पार्ट करके दिखाता हूं। Second part, one two three four, these are the four terms, और लास्ट में कौन बैठा हुआ है थ्री। इट मीन जो फोर्थ टर्म है वो थ्री है, जो फोर्थ टर्म है वो थ्री है। फिर हम क्या करेंगे, फोर्थ टर्म का लिख लेंगे फॉर्मूला, क्या बैठेगा sir, A plus three D is equal to what, three. क्या आपको ए पता है? सर नहीं है, देखो ए मिसिंग है, उसको तो फाइंड करना है। डी सर वो भी नहीं पता, इसको एज इट इज रखो, एज इट इज रखो। उसके बाद ये थर्टीन, ये थर्टीन, ये थर्टीन कौन सी टर्म है, first second, sir second term है। तो आप ऐसा करें ना, आप ऐसा करें ना, आप लिखें सर सेकंड टर्म इज थर्टीन, तो सेकंड टर्म का क्या फॉर्मूला होता है सर, ए प्लस डी, तो A plus D is thirteen. Can you solve these two equations, first and second? Of course linear equation में आपने एलिमिनेशन मेथड, सब्स्टिट्यूशन मेथड या फिर क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड, कितने मेथड सीखे? अरे वही तो है ये linear equation in two variable. A और डी आपके दो वेरिएबल्स हो गए, बस आपको इनको सॉल्व करना है। जो ए डी का वैल्यू आएगा उस हिसाब से फिर आप बॉक्स को फिल कर लेंगे। लेट अस सॉल्व, इनको माइनस कर दो, तो पहले मैं लिख रहा हूँ a plus three d first equation, फिर मैं लिख रहा हूँ a plus d. A plus three d is three and a plus d is thirteen. दोनों को करो सब्ट्रैक्ट, एलिमिनेशन लगा रहा हूँ, दोनों को माइनस किया, सर ए कैंसिल हो गया, सर डी को माइनस कर रहे हैं, सर यहाँ पे आ गया आपका two d, sir thirteen three, sir यहाँ पर आ गया माइनस टेन, तो डी कितना बैठा आपका माइनस फाइव। तो भाई डी आपका माइनस फाइव आ गया, इसको आप फर्स्ट में पुट करो या फिर सेकंड में पुट करो, फर्स्ट में या फिर सेकंड में, तो आपका यहाँ से ए भी आ जाएगा। तो जब ए भी आ गया डी भी आ गया तो फिर कोई भी टर्म निकाल सकते हो, एक तो फर्स्ट टर्म निकालनी, एक सेकंड टर्म निकालनी। तो इसको करके देखते हैं। आप लिखें पुट डी जो आपके पास आया माइनस फाइव इन फर्स्ट या फिर सेकंड, सेकंड में पुट करते हैं, सेकंड इजी वाली, a plus d d a plus d equal to thirteen, a d is minus five thirteen, can you tell me a, sir thirteen five eighteen हो गया। अब जो फर्स्ट टर्म मिसिंग है वो एटीन हो गई, यानी फर्स्ट बॉक्स में एटीन फिल करना है, और कौन सा मिसिंग है, और ये सेकंड वन टू थर्ड वाला बॉक्स मिसिंग है, दैट इज थर्ड टर्म। तो can you tell me the formula for third term, sir a plus two d, a plus two d, what is a, sir eighteen, two, sir d आपका माइनस फाइव आ रखा है, एटीन सर यहाँ टेन एट। फर्स्ट बॉक्स में एटीन फिल होगा, नेक्स्ट बॉक्स में एट फिल होगा। टर्म्स ही फाइंड कर रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं। ए डी कैसे निकलता है वो आप देख ही पा रहे हैं, इक्वेशंस बना के आप निकालते जाओ। अब हम इसमें से, अ, इसमें से हम करते हैं फिफ्थ पार्ट, क्योंकि फोर्थ पार्ट भी काफ़ी ईजी है क्योंकि इसमें ए पता है हमें, थर्ड पार्ट भी काफ़ी ईजी है क्योंकि इसमें भी ए पता है, लेकिन फिफ्थ पार्ट में ए मिसिंग है, ए मिसिंग है, तो इसको भी हम अभी सेकंड पार्ट जैसे ही करेंगे। तो फिफ्थ पार्ट में हमें नंबर ऑफ टर्म्स को काउंट कर लेना है, वन टू थ्री फोर फाइव, ये सिक्स, तो जो सिक्स्थ टर्म है वो माइनस ट्वेंटी टू है। अब थोड़ा सा इसको मैं शॉर्ट कर दूंगा। जो सिक्स टर्म है वो माइनस ट्वेंटी टू है, तो सिक्स टर्म का जो फॉर्मूला है वो कितना होता है, ए प्लस फाइव डी, यानी a plus five d minus twenty two है। ये हमारी फर्स्ट इक्वेशन बन गई। इसी तरह से आप देखें और कौन सी टर्म आपको पता है, सेकंड टर्म पता है थर्टी एट, तो सेकंड टर्म का फॉर्मूला लिखें, ठीक है, तो वो क्या होता है a plus d equal to thirty eight. बस इन दोनों इक्वेशंस को आपस में सॉल्व कर लो, ठीक है। तो a plus five d equal to minus twenty two, a plus d is equal to thirty eight. करो बच्चे सिंप्लीफाई, सब्ट्रैक्ट करो, ए कैंसिल हो गया sir ji four d, sir thirty eight, sir ये जीरो आ गया, three two five and six minus sixty, D आ गया आपका minus sixty by four, cancel वेंसिल करेंगे तो डी बैठेगा यहाँ पर फिफ्टीन फोर ज़ा, ठीक है, it is minus fifteen. D आ गया, इसको फर्स्ट इक्वेशन या सेकंड किसी में पुट करो, ठीक है, ये आपकी फर्स्ट इक्वेशन या आपकी सेकंड, सेकंड थोड़ी सिंपल है तो सेकंड में पुट कर लिया करो, पुट इन सेकंड तो आपका आ जाएगा ए, डी आपका माइनस फिफ्टीन आया equal to thirty eight. Can you tell me a, yes sir thirteen fifteen sir उधर ले जाते हैं, तो ए कितना आ गया सर, ये आ गया three three one four fifty three, that's all. A आ गया, डी आ गया, अब जो मिसिंग है आप आराम से निकाल लेंगे। मिसिंग क्या है, मिसिंग क्या है सर, फर्स्ट टर्म मिसिंग है, वो तो आ ही गया ए।
थर्ड टर्म मिसिंग है, what is the formula for third term, A plus two D. Fourth term missing है, A plus three D. Fifth term missing है, ए प्लस फोर डी। बस ये फॉर्मूले लगाओ और इसमें फिल कर लो। आई होप इसके आगे कर सकते हैं। मैंने आपको मेनली यहाँ पर ए और डी निकालना सिखा दिया कि कैसे इक्वेशंस बना के आप ए और डी को फाइंड कर सकते हैं। I hope this one is clear. Rest of the parts please आप कर लीजिएगा, अगर डाउट आता है फिर मेरे को बताइए। Next is question number fourth. It is also very simple question. कह रहा है which term of this AP is 78। तो इसका ये मतलब है, ये पूछ रहा है 78 इस A P की कौन सी टर्म होगी, यानी 78 कौन से नंबर पर आएगा। जैसे मैं बोलूं 18 इस A P की कौन सी टर्म है, which term of this A P is 18। तो आप यहां तो बता ही सकते हो sir 1 2 3 4, fourth term, fourth term of this A P is 18। ऐसे पूछ रहा है 78 कौन सी टर्म है, सेवंथ टर्म है, नाइन्थ टर्म है, टेंथ टर्म है, इलेवेंथ टर्म है, 78 कौन सी टर्म है। तो ये इसका क्वेश्चन है, बड़ा सिंपल। जिस टर्म के लिए इसने पूछ रखा होता है कि यार 78 कौन से नंबर पर है, जब कोई भी टर्म है उस टर्म को आप लास्ट टर्म बोल लो, पता नहीं ना वो कौन से नंबर पर है, तो उसको nth टर्म बोल दो, उसको जनरल टर्म बोल दो उस A P की। तो हम ऐसा बोलेंगे सर ये वाली जो टर्म है ये nth टर्म हो गई। अब हम nth टर्म का लगाएंगे formula, sir a plus n minus one into d is equal to 78। Can you tell me a here? Yes, आप इस A P का ए निकाल के पहले ही रख लो सर, 3 है, फिर आप डी निकालो सर, 8 में से 3 चला जाएगा, 5 आएगा। तो ए एंड डी हो गया, इस फॉर्मूले में डाल दो जैसे पीछे आपने किया। What is a? 3 n minus one, what is d? D is 5, 78। तो क्या फाइंड करेंगे आप यहां से? एन। तो जो एन आएगा वही उसका मतलब वो वाली टर्म होगी, ठीक है, एन पे डिपेंड करेगा पूरा ही। N minus one into five, five को अंदर मल्टीप्लाई करने की जरूरत नहीं है, आप पहले 3 को वहां ट्रांसफर कर लो ना, उसके बाद माइनस कर लो, देखो माइनस कर दिया। अब आप इस 5 को इसके डिवाइड में ले जाओ। दूसरा ऑप्शन है 5 को अंदर भी मल्टीप्लाई कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, वो आपकी चॉइस है। तो एन माइनस वन सर ये हो गया 15, तो 15, तो एन इज व्हाट, 1 उधर जाएगा 16। तो जो एन का वैल्यू आता है वो जो टर्म 78 है वो उसी नंबर पर बैठी हुई है, यानी 78 is the sixtieth term, 78 is sixtieth term. अगर आपको डाउट हो रहा है कि मेरा आंसर सही है या गलत, आप एक काम करा करो, रफ में ऐसे चेक किया करो, सिक्सटीथ टर्म निकालने, निकाल के देखा करो। तो आपने निकाला ए प्लस फिफ्टीन डी, तो ये 78 ही आना चाहिए, नहीं तो गलत है। ए कितना है सर जी 3, 15 सर डी कितना है, डी सर 5 था। तो देखते हैं करके, 15 फाइव जा सर 75 प्लस किया 75 प्लस किया 78, दैट्स ऑल। तो इसका मतलब 16 इज द राइट आंसर।
ओके डियर, वेरी सिंपल। और इस टाइप के क्वेश्चन एग्जाम में भी आते हैं, तो देखना nth टर्म के इक्वल लेना है, उसको nth टर्म के इक्वल लेना है, तो वहां से आपका एन का जो वैल्यू निकलता है वही हमारा रिक्वायर्ड आंसर होता है। Question number fifth is, is similar to question number fourth, बिल्कुल सिमिलर है, थोड़ा सा सेंस चेंज करता है। कह रहा है find the number of terms of the given APs. अब नंबर ऑफ टर्म्स में आपको एन ही फाइंड करना है, तो जब भी नंबर ऑफ टर्म्स आपको फाइंड करने के लिए बोलेगा ना, तो मैक्सिमम क्वेश्चन में उसकी ये लास्ट टर्म आपको गिवन होगी। देखो 205 इसकी लास्ट टर्म, इसकी भी लास्ट टर्म आपको गिवन, तो लास्ट टर्म आपको गिवन होती है जिसे हमें nth टर्म मान लेना है, जैसे आपने इस पार्ट में किया। यहाँ तो इसको ले लिया nth टर्म, तो यहाँ पर ये जो लास्ट टर्म है इसको ले लेना, दोनों में से कोई भी एक पार्ट करा देता हूँ, ये वाला सिंपल है, ये वाला थोड़ा कर लेते हैं। तो सबसे पहले इस A.P का ए लिख लेते हैं, सर जी 18 है, डी निकाल लेते हैं। तो डी निकाला आपने fifteen is to one by two minus eighteen, थोड़ा सिंप्लीफाई करना पड़ेगा, फिफ्टीन टू ज़ा thirty and this is thirty one by two eighteen. Sir eighteen, uh, two LCM आ गया, थर्टी वन, सर एटीन को टू से किया थर्टी सिक्स, सर थर्टी सिक्स में से थर्टी वन चले गए सर माइनस फाइव, तो D is minus five by two. A D तो पहले निकाल के रख लो, A.P अगर गिवन आपको तो निकाल लिया। अब हम क्या करेंगे, जो, जो इसकी लास्ट टर्म है ना, ये माइनस फोर्टी सेवन, इसको ए एन के इक्वल ले लो, तो A N is minus forty seven, तो वही जो पीछे अभी किया वैसे करना है। Very simple, very simple. What is A sir 18, n minus 1, what is D minus five by two equal to minus forty seven. Can you find n from here? Yes you can find, very simple calculation. ठीक है, ऐसा करो, ऐसा करो, इस ब्रैकेट को ओपन करने की जरूरत नहीं है, 18 को उधर ले जाओ, ले गए 18 को उधर, थोड़ा और सिंप्लीफाई करेंगे। N minus one minus five by two का भी मैंने इधर ही रखा हुआ है। अब इसका करेंगे 47 और 18, तो ये आएगा माइनस का eight and seven, sir fifteen, one carry, four and one, five and one, sixty five. अब ऐसा करो, ऐसा करो, ये फाइव बाई टू उधर ले जाओ, तो एक तो माइनस माइनस कट जाएगा, ठीक है, और ये रेसिप्रोकल हो जाएगा टू बाई फाइव, और यहाँ पे माइनस है, माइनस माइनस भी कैंसिल हो जाएगा, और 5 से देखो ये भी कैंसिल हो गया, तो n minus one equal to twenty six, तो एन आपका 27 आ गया। तो जो एन का वैल्यू आएगा ये माइनस फोर्टी सेवन वही वाली टर्म है, यानी नंबर ऑफ टर्म्स जो है इसकी कितनी है, नंबर ऑफ टर्म्स टोटल वो है 27, तो ट्वेंटी सिक्स सेवंथ नंबर पर माइनस फोर्टी सेवन बैठा हुआ है। वेरी सिंपल, सिमिलर ही था ये। Now the question number six, check whether this term is of this A.P. कह रहा है माइनस वन फिफ्टी क्या इसका टर्म होगा, तो क्या करोगे, आगे आगे बढ़ते जाओ, देखो माइनस फिफ्टी आएगा कि नहीं आएगा। दैट इज वेरी लेंथी, कौन जाएगा आगे। हमने क्या करना है, सिमिलर क्वेश्चन ही चल रहे हैं, इसको हमने nth टर्म बोलना है। अगर एन का वैल्यू नेचुरल नंबर आया, अगर एन का वैल्यू नेचुरल नंबर आया तो वो ये वाली टर्म होगी इस A.P की, नहीं तो नहीं होगी। ऐसा तो पता ही इस A.P की वैल्यूज, टर्म्स की वैल्यू रिड्यूस हो रही है, तो नेगेटिव टर्म तो कोई होगी, क्या माइनस वन फिफ्टी उसमें आएगा वो देखना है। कुछ नहीं करना, nth टर्म के इक्वल ले लेना जिसके लिए पूछ रहा है।
सिमिलर ही चल रहा है, ठीक है, फोर्थ फिफ्थ सिक्स सिमिलर ही अभी तक। A plus N minus one D equal to minus one fifty. चलिए बताइए what is a here sir? 11। D, can you tell me D? Sir 8 में से 11 गया, डी इज माइनस थ्री, ठीक है, वो पहले ही निकाल के आप रख लिया करो, थोड़ा आपको इसको जल्दी जल्दी बता रहे हैं। उसके बाद एन माइनस वन माइनस थ्री, तो यहाँ पर आ गया माइनस वन फिफ्टी, इलेवन इधर आ गया। फिर एन माइनस वन, ये ब्रैकेट ओपन भी कर सकते हो, मैं करता नहीं हूँ, वो काट देता उसको लास्ट में ना। ये आ गया माइनस वन सिक्सटी वन, तो N minus one equal to minus one sixty one divide by minus three, दोनों कैंसिल हो गए। वन सिक्सटी वन क्या थ्री से कैंसिल होता है? नहीं होता भाई, थ्री से कैंसिल नहीं होता। अगर ये कैंसिल होता तो बात बन जाती, तो थ्री से कैंसिल ये नहीं होता है। तो हम ऐसा करेंगे one sixty one divide by three, यहाँ पे प्लस वन गया, सिंप्लीफाई किया सर, थ्री एलसीएम आ गया, one sixty one plus three, तो हमारे पास कुल एन आ रहा है one sixty four divide by three. तो भाई ये वन सिक्सटी फोर जो है ना थ्री से कैंसिल नहीं होता है, इस वजह से हमारा जो एन है एक तो नेचुरल नंबर नहीं आ रहा है। अगर एन नेचुरल नंबर नहीं आ रहा तो इसका मतलब ये जो हमने माइनस वन फिफ्टी इस A.P की टर्म को लेट किया था, जब बोला था ये इसकी nth term है, तो वो नहीं होगी। नेचुरल नंबर एन आना चाहिए तभी वो उसकी टर्म बनेगी, क्योंकि किसी को आप बोल रहे हो ना सेवन्थ टर्म एट्थ टर्म, तो वो नेचुरल क्वांटिटी होती है, यानी नेचुरल नंबर की बात करते हैं हम, ठीक है। तो यहाँ पर आप ऐसा लिखें, here this N is not natural number, ये नेचुरल नंबर नहीं है, therefore minus one fifty is not, is not a term of given AP. Minus one fifty given AP की टर्म नहीं। Next is question number 7, very simple, find thirty first term, direct पूछा thirty first term of the AP, whose 11th term is this and 60th term is this. Very interesting, पीछे जो किया ना फिल इन द ब्लैंक्स, जो इक्वेशंस बन रही थी वैसा ही क्वेश्चन आई, बिल्कुल सेम क्वेश्चन आई। अब इसमें देखो हमारे पास क्या है, फर्स्ट टर्म तो है नहीं, तो आप ऐसा लिख सकते हैं कि let first term is a, मालूम नहीं है फर्स्ट टर्म, कॉमन डिफरेंस भी मालूम नहीं है, तो आप कॉमन डिफरेंस को भी लेट कर लो, let it be D, first term is a, common difference D. अब इसके बाद बोल रहा है sir eleventh term is 38 and sixtieth term is 73, तो जो सिक्सटीएथ टर्म जो बड़ी वाली टर्म होती है ना उसको आप पहले लिखा करो, तो इसको सॉल्व करने में आसानी होती है और कुछ नहीं, माइनस का गलती नहीं लगता। तो सिक्सटीएथ टर्म क्या होगा, A plus fifteen D is equal to 73, first equation. उसके बाद आपको इलेवंथ टर्म भी पता है, what is that, 38। Eleventh term का formula sir A plus ten D is equal to 38। Can you solve these two equations? Yes, दोनों को सॉल्व करके आपको क्या मिलेगा, आपको ए और डी की वैल्यू मिल जाएगी, ठीक है। तो जो ए और डी की वैल्यू मिलेगी वो आप उससे फिर कुछ भी निकाल लो, तो उसने थर्टी फर्स्ट पूछा हुआ। चलो आप ऐसा करें, सब्ट्रैक्ट सेकंड फ्रॉम फर्स्ट लिख ले, A plus fifteen D equal to seventy three और A plus ten D is equal to thirty eight. बस इनको माइनस करना है ना, एलिमिनेशन मेथड लगा रहे हैं। Minus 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 sign change, fifteen में से ये फाइव डी आ गया सर, थर्टीन में से एट यहाँ पे फाइव आ गया, सिक्स में से थ्री सर थ्री आ गया, तो डी आपका सेवन आ रहा है। अब ये जो डी सेवन आ गया इसको फर्स्ट या सेकंड में पुट करो, मैं सेकंड में पुट कर रहा हूँ, थोड़ी सिंपल वाली है वो। ए प्लस टेन डी हमारा सेवन आ रखा है थर्टी एट, इसको किया multiply seventy is equal to thirty eight. Sir ये कितना आ गया सर, थर्टी एट में से हम सेवेंटी को माइनस करेंगे सर, सेवेंटी में से थर्टी एट माइनस करेंगे तो कितना आएगा, ये आ गया आपका minus thirty two. Okay dear, A आ गया, डी आ गया, कुछ भी निकाल दो। क्या पूछा उसने, थर्टी फर्स्ट टर्म। अब आपके लिए छोड़ रहा हूँ, फॉर्मूला लिख देता हूँ, A plus thirty D, A का वैल्यू यहाँ पर लिखना आपने माइनस थर्टी टू और डी का वैल्यू लिखना आपने सेवन, सिंप्लीफाई करना है, थर्टी फर्स्ट टर्म आ जाएगी। Very simple question. Question number eighth, let us read. कह रहे हैं A P consist of fifty terms, okay N fifty दे रखा है, of which third term is this and the last term is this, find the twenty ninth term. Question same ही है जो अभी किया हमने, थोड़ा घुमा के कह रहा है, घुमा के पूछ रहा है हमें, बहुत सिंपल है। क्या घुमा रहा है, नंबर ऑफ टर्म्स फिफ्टी बोल दिया उसने, ठीक है, एक तो ये घुमा दिया, दूसरा बोल रहा है लास्ट टर्म इज वन हंड्रेड सिक्स। अरे यार जब नंबर ऑफ टर्म्स फिफ्टी हैं और लास्ट टर्म आप बोल रहे हो गिवन है, तो ये जो लास्ट टर्म है ये तो फिर फिफ्टियथ टर्म ही होगी ना, फिफ्टियथ टर्म ही होगी, क्योंकि नंबर ऑफ टर्म्स ही पचास है ना, तो इसी को तो बोलना है फिर लास्ट टर्म, इसी को तो पचास वाली टर्म तो यही होगी। तो क्वेश्चन तो वही है जो अभी किया, बस थोड़ा सा घुमा के बोल रहा है, थोड़ा हम भी इसको एक्सप्लेन कर देंगे कि हमें भी बहुत नॉलेज है। Here number of terms is equal to fifty, फिर आप लिखेंगे एंड द लास्ट टर्म, क्या है लास्ट टर्म वन हंड्रेड सिक्स, फिर उसको बोलेंगे इसका मतलब हो गया कि जो फिफ्टियथ टर्म है वो तो वन हंड्रेड सिक्स ही होगी। टोटल नंबर ऑफ टर्म्स पचास है, लास्ट टर्म वन हंड्रेड सिक्स है, तो फिफ्टियथ टर्म इज वन हंड्रेड सिक्स। यहाँ से एक इक्वेशन बना लो, क्या, A plus forty nine D is equal to one hundred six, ठीक है जी। उसके बाद थर्ड टर्म इज ट्वेल्व, अरे भाई थर्ड टर्म हमें दे रखा है twelve, what is formula for third term, A plus two D equal to twelve. Can you solve these two equations? Yes you can solve. क्या करोगे, दोनों को सब्ट्रैक्ट करो, ए कट जाएगा, डी का आएगा, जो डी का वैल्यू आएगा उसको फर्स्ट या सेकंड में पुट करो तो ए का वैल्यू आ जाएगा। तो जब ए और डी आ गया कुछ भी निकाल दो, हमें क्या निकालना है ट्वेंटी नाइन्थ टर्म, तो भाई ट्वेंटी नाइन्थ टर्म का फॉर्मूला होता है A plus twenty eight D. I hope इसके आगे आप कर सकते हैं, क्योंकि सिमिलर क्वेश्चन अभी मैंने दो तीन आपको करवा दिए, ए डी कैसे निकालते हैं इक्वेशन से, प्लीज इसको कर लेना आप, काफी सिंपल है। तो next is ninth question, ninth question let us read कि इसमें क्या पूछा है। कह रहा है third term, ninth term, which term of the AP zero. ये भी काफी इंटरेस्टिंग है, इसमें दो क्वेश्चन इन्वॉल्व कर दिए, एक तो वही वाला हो गया ना विच टर्म, तो उसको हम nth टर्म बोल देंगे, उसको nth टर्म बोल देंगे, फिर एन का जो वैल्यू आएगा उस हिसाब से हमें पता चल जाएगा। लेकिन ए और डी चाहिए तो भाई यहाँ पर फिर देखो इक्वेशंस बनानी पड़ेंगी। तो third term and ninth term, तो फर्स्ट टर्म तो है नहीं, तो लेट कर लो Let first term is equal to A and common difference, and common difference let it be D. ठीक है जी, फर्स्ट टर्म हो गई, कॉमन डिफरेंस हो गया। अब जो गिवन है उस पर बात करो, नाइन्थ और थर्ड टर्म पता है, पहले नाइन्थ टर्म लिखो, बड़ी वाली पहले लिखा करो, माइनस करने में आसानी होती है। नाइन्थ टर्म आपका माइनस एट आ गया, ठीक है, ninth term is minus eight. Formula for ninth term A plus eight D is equal to minus eight, number one. फिर थर्ड टर्म लिखो, सर थर्ड टर्म कितना है, third term four, third term का formula A plus two D, sir किसके बराबर, फोर के बराबर, नंबर टू। यार दोनों इक्वेशंस को कर दो सब्ट्रैक्ट, तो जब आप माइनस करोगे ए कैंसिल होगा, एट डी पे से टू डी गया सर जी सिक्स डी आ गया। यहाँ पर सब्ट्रैक्ट कर रहे हो, सब्ट्रैक्ट कर रहे हो, साइन चेंज हो चुके हैं, minus eight minus four sir ji minus twelve, cancel वैंसिल किया सर जी डी माइनस टू आ गया। ओके डियर, अब इसको फर्स्ट या सेकंड में पुट कर दो, सेकंड वाली ज़्यादा आसान है तो इसको हम सेकंड में पुट करते हैं। A plus two D is minus two is equal to four, A minus four four, A is eight. First term भी आ गई, कॉमन डिफरेंस भी आ गया, क्या करना है, which term of the A P zero, कौन सी टर्म जीरो है भाई, पता है आपको, नहीं पता है तो उसको आप लेट करो, let nth term is zero, nth term zero, what is formula for nth term, A plus N minus one D equal to zero. What is A, आपने अभी फाइंड किया सर जी एट, एन माइनस वन, एन तो पता नहीं वही ढूंढ रहे हैं, डी माइनस टू था इक्वल टू जीरो। अब यहाँ से एन ही तो निकलेगा, तो यहाँ पर आप ऐसा करें N minus one minus two equal to minus eight, ठीक है, एट को ट्रांसफर कर दिया उधर तो जीरो था, माइनस एट हो जाएगा, एट उधर जाके एन माइनस वन इस माइनस एट के डिवाइड में ले जाओ माइनस टू, एक तो माइनस माइनस कैंसिल हो गया, टू ने एट को काट दिया फोर, तो एन का वैल्यू फाइव आ गया। तो आप बोल सकते हैं therefore fifth term, fifth term of this AP या फिर गिवन A P जो भी लिखना है इज व्हाट जीरो। कोई डाउट हो रफ में फाइंड कर लो, फिफ्थ टर्म जीरो आनी चाहिए। A plus four D, what is A, eight, four, what is D, minus two, simplify किया आया ना जीरो। तो ये रफ में चेक कर लिया करो, बड़ा कम समय लगता है, तो एक तो कंफर्म हो जाता है हमारा आंसर सही आ रहा है या गलत आ रहा है। तो फिफ्थ टर्म हमारी आई थी जीरो, तो उसको हमने चेक भी कर लिया। वेरी इंटरेस्टिंग। तो आज का last question, question number tenth, very simple. Seventeenth term of an AP exceeds its tenth term by seven. Question similar ही चल रहे हैं, कंडीशन डाल दी तो कंडीशन से हम डरते हैं क्या, अरे जो बोला है वही लिख देंगे। क्या लिख देंगे, पहले तो ए डी लेट कर लो, वो पता नहीं है। Let first term A, common difference हमने फाइंड करना है, उसको लेट कर लो डी। फिर जो कंडीशन बोला है seventeenth term of an AP exceeds its tenth term by seven. यानी जो सेवनटीन टर्म है वो बड़ी है किससे, टेंथ टर्म से। कितनी बड़ी है, सेवन बड़ी है। तो टेंथ टर्म में सेवन प्लस करेंगे तभी तो सेवनटीन के बराबर बैठेगा वो, सेवनटीन टर्म के बराबर। तो जो कंडीशन लिखा था वो हमने लिख दिया। अब क्या करो, इनकी जगह इनके फॉर्मूले लिख दो। क्या फॉर्मूला है सेवनटीन टर्म का, ए प्लस सिक्सटीन डी। क्या फॉर्मूला है टेंथ टर्म का, ए प्लस नाइन डी। अब यहाँ पे जो गिवन है वो डाल दो वैल्यू, है कुछ given, seventeen term of an AP exceed, sir कुछ गिवन नहीं है, फिर इसका मतलब यहीं से कैलकुलेशन, अरे मजा आ गया, ए और ए कैंसिल हो गया, यहाँ तो डी बचा, वही तो निकालना था, क्या बात है। इस नाइन को इधर ले जाओ, इक्वल टू सेवन। सर जी सिक्सटीन में से नाइन चला गया, सेवन डी, ओके डियर, तो what is D, D is one, तो यही तो हमें फाइंड करना था। Very simple, very simple. I hope आज का लेक्चर आपको अच्छा लगा होगा। दस क्वेश्चन हमने कंप्लीट कर लिए हैं, नेक्स्ट लेक्चर में इस एक्सरसाइज को हम निपटा देंगे। थैंक यू बच्चे, गॉड ब्लेस यू, अपना ख्याल रखें, बाय बाय।